देखो थोड़ा सा वेरिएशन करने की कोशिश की है एग्जामिनर ने, लेकिन मुझे नहीं लगता ये वेरिएशन आपको कंफ्यूज करेगा, डराएगा। मुझे लगता है कि ये इस वेरिएशन को आप फाड़ दोगे बुरी तरीके से। क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, बोल रहा है कि a conducting wire of hundred turns is wound over one centimetre near the centre of a solenoid of hundred centimetre length and two centimetre radius having one thousand turns. देखो आपके पास एक solenoi है, solenoi का डेटा दे रखा है, ये ये सारा का सारा solenoi का डेटा दे रखा है कि एक solenoi है, उसकी लंबाई आपको दे रखी है 100 सेंटीमीटर, तो यहां से यहां तक ये solenoi हो गई, 100 सेंटीमीटर इसकी लेंथ दे रखी है, यहां से यहां तक हो गई लेंथ, ठीक है। और इसके अंदर जो नंबर ऑफ टर्न दे रखे हैं, इसका नंबर ऑफ टर्न बोलते हैं एन वन। देखो solenoi के ऊपर एक दूसरी वायर को लपेटा गया है, तो आपको पता म्यूचुअल का केस हो चुका है क्योंकि दो कोयला बन जाएंगी। अगर solenoi के ऊपर कोई दूसरी कोयल बना दी गई है तो दो कोयला हो गई, दो कोयल्स होते ही म्यूचुअल का केस हो गया, mutual inductance का। तो इस क्वेश्चन में भी ऐसे ही है, कह रखा है कि एक 100 सेंटीमीटर की आपके पास solenoi थी, उसके अंदर जो है कितने 1000 टर्न है, दे रखा डेटा, मैं नहीं कह रहा, दे रखा डेटा, 1000 टर्न है, 100 सेंटीमीटर लंबी है, इसके ऊपर एक सेंटीमीटर लेंथ पर, लगभग सेंटर में एक सेंटीमीटर लेंथ पर एक दूसरी कॉइल लपेटी गई है जिसके अंदर 100 टर्न है। तो मैं एक कॉइल लपेट दे, बना देता हूं जिसके पास 100 टर्न है, तो वो कुछ इस तरह से हो गई, कुछ इस तरह से हो गई। तो आपसे क्या कह रहा, दोनों के भी calculate the mutual inductance of the two coil, दोनों कॉइल का mutual inductance बता दो। तो बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला होता है, सॉल्यूशन आपको यहां लिख के दिखा देता हूं। फॉर्मूला क्या होता है mutual inductance का, M is equal to होता है mu naught N one N two A divided by L, ठीक है। अब आपको पता है कि डेटा बड़ा वाला, ये बड़ी कॉइल कौन सी है, ये आपको पता है solenoi है। तो पहला म्यू नोट की वैल्यू रखो फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस का सेवन। एन वन जो है वो बड़ी वाली कॉइल का डेटा है, तो उसके पास नंबर ऑफ टर्न एक हज़ार है solenoi के। एन टू जो हो गई वो ये ब्लू वाली हो गई जो आपने लपेटी है, सौ सौ टर्न है, एक सेंटीमीटर लेंथ पर लपेटी गई है। तो आप ये कह सकते हैं कि एन टू आपके पास सौ हो चुका है। एरिया अगर निकालोगे तो एरिया solenoi का निकलेगा, चूंकि आपको पता solenoi आपने स्प्रिंग की तरह बना रखी है, सामने से देखोगे तो ये स्प्रिंग कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ये सर्कुलर शेप का है, इसकी अपनी रेडियस है, तो जाहिर सी बात है एरिया भी कुछ ना कुछ निकल कर आएगा पाई आर स्क्वायर से। तो एरिया निकालोगे तो पाई आर स्क्वायर से, तो पाई इसकी रेडियस, अब रेडियस कितनी दे रखी थी दो सेंटीमीटर, अब आपको पता है रेडियस दे रखी दो सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए टेन की पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये मीटर में आ जाता है। तो आपको पता है सर्कल का जो एरिया होता है पाई रेडियस का स्क्वायर, तो पाई तो आपने लिख दिया, रेडियस कितनी है टू इंटू टेन की पावर माइनस का टू, इसका पूरे का स्क्वायर। तो एरिया भी आपके पास है, mu naught N one N two भी आपके पास है, साथ में लेंथ, लेंथ दे रखा सौ सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर को बोलते हैं एक मीटर, सौ सेंटीमीटर को क्या बोलते हैं एक मीटर, तो यहाँ पर एक आ जाएगा। सोल्व कर लो, ये फोर है, देखो पाई आ गया, पाई आ गया, तो अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आ जाएगी इसकी दस, पाई की पाई से मल्टीप्लाई करके। फोर ये है और टू टू ज़ा फोर ये हो जाएगा, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन हो गया। अब देखो टेन की पावर माइनस का सेवन, ये तीन और दो पाँच, पाँच ये हो जाएँगे, पाँच और टेन की पावर माइनस का फोर यहाँ से आ जाएगा, तो माइनस का फोर माइनस का सेवन, तो माइनस का इलेवन, और यहाँ पर प्लस के पाँच बैठ रहे हैं, तो टेन की पावर माइनस का इलेवन इंटू टेन की पावर प्लस का फाइव, कैलकुलेशन लगभग खत्म। पाँच ये है और एक ये छः, तो सिक्सटीन इंटू टेन की पावर, ये प्लस के छः हैं और ये माइनस का इलेवन है, तो प्लस के पाँच भी रह जाएँगे, तो सिक्सटीन इंटू टेन की पावर, देखो सही करके वैल्यू में कुछ गड़बड़ी आ रही है क्या, नहीं माइनस के बचेंगे, ये माइनस का इलेवन है, पाँच और एक छः प्लस के हो जाएँगे, तो माइनस के इलेवन प्लस के छः, तो माइनस के पाँच रह जाएँगे, तो वैल्यू आ जाएगी सिक्सटीन इंटू टेन की पावर माइनस के फाइव। इसको मैं अगर और सही करके लिखूं तो पॉइंट यहाँ होता, इसको जब लेफ्ट में लेके जाते हैं, बड़े नंबर को छोटा करते हैं तो पावर प्लस में चलती है, जितने प्लेस ये डेसिमल पॉइंट इधर को आएगा उतनी प्लेस पावर जो है प्लस में चलेगी, तो एक प्लेस आया तो एक प्लेस प्लस में कर दो, तो माइनस के वन में जब प्लस वन ऐड करोगे तो माइनस का फोर रह जाएगा। तो ये आपके पास आ चुका कोफिशिएंट ऑफ mutual inductance, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू आ चुकी है हेनरी में। क्योंकि यहाँ मैंने पाई की पाई से मल्टीप्लाई करके अप्रोक्सीमेट आंसर लिखा था दस, जबकि आपको पता है थ्री पॉइंट वन फोर होती है पाई की वैल्यू। अब जब थ्री पॉइंट वन फोर की थ्री पॉइंट वन फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो दस से थोड़ी सी कम आएगी, अप्रोक्सीमेट दस लिखी है इसने वैल्यू थोड़ी बहुत अप्रोक्सीमेट आएगी वन पॉइंट सिक्स। अब देखो इसको भी देखो आंसर ये दे रखा, जब इसको राउंड ऑफ करोगे तो ये भी वन पॉइंट सिक्स आ जाएगा, तो वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस का four henry. Hope so clear हो गया होगा। अगले क्वेश्चन में मुलाकात करते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा विजुअलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट रह जाता है, क्योंकि बिना विजुअलाइजेशन के आप क्वेश्चन को समझ नहीं पाते अच्छे से कि करना क्या है इसके अंदर। होप सो ये भी क्लियर हो गया होगा।